जो हकीकत को जानते हैं वो खुदा को पहचानते हैं। हकीकत खुदा है, हकीकत मसीह है, हकीकत पर चलना सही जिंदगी है। हकीकत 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 हकीकत।
हकीकत क्या है? अजीज़ नाजरीन, एक बार फिर से आपका खादिम ऐनुल हबीब आपकी खिदमत में आपका अपना प्रोग्राम हकीकत लेकर हाजिर हो रहा है। अजीज़ों, पिछले एपिसोड्स में हमने देखा किस तरह से कि किताब मुक़द्दस के हवाले से खुदा पाक ने हज़रत इब्राहीम से बात की। हज़रत इब्राहीम से उन्होंने वादा किया था कि मैं तुझे एक बरकत का बायस बनाऊंगा, और किस तरह से खुदा ने हज़रत इब्राहीम को बरकत का बायस बनाया, क्योंकि उन्हीं की पुश्त में हज़रत मसीह आए और उन्होंने इंसानों के लिए एक रास्ता बना दिया ताकि वो निजात पा सके। अब हम एक और नबी के बारे में देखेंगे, एक बहुत बड़े नबी जो कि हज़रत इब्राहीम के पोते हैं और आपका नाम है हज़रत याकूब। आपसे भी खुदा ने कुछ ख़ास बातें की, आपसे भी खुदा ने एक ख़ास निस्बत बांधी। खुदा पाक ने आपको कुछ ख्वाब दिखाए, कुछ रोए दिखाए, और अब हम बात करने जा रहे हैं किस तरह से खुदा पाक ने हज़रत याकूब को भी अपने मंसूबे के लिए इस्तेमाल किया है। तो चलते हैं और मिलते हैं सबसे पहले हमारे अजीज़ जनाब असगर साहब से।
अस्सलाम वालेकुम।
जनाब रफ़ीक साहब, वालेकुम अस्सलाम।
अस्सलाम वालेकुम।
जनाब जॉय साहब,
मसीह में आपको सलाम।
जनाब चुग़ताई साहब, वालेकुम अस्सलाम।
अस्सलाम वालेकुम।
सबसे पहले मैं आपको शुक्रिया कहना चाहता हूँ, क्योंकि हर बार ऐसा होता है कि प्रोग्राम ख़त्म हो जाता है और मैं आप लोगों का शुक्र अदा करना भूल जाता हूँ। तो एक बार फिर से मैं ये कहना चाहूँगा, शुक्रिया जो आप लोग यहाँ पर तशरीफ़ लाए, अपना कीमती वक्त इस प्रोग्राम के लिए दिया है। और ख़ास बातें एक बार फिर से हम करने जा रहे हैं। और आज का हमारा जो मजमून है वो है हज़रत याकूब को लेकर। हज़रत याकूब के बारे में बहुत सारी बातें कही गई हैं और आपको एक बहुत बड़ा और बहुत ही अजीम नबी भी माना गया है। आपके अंदर कुछ ऐसी बातें हैं जो किताब मुक़द्दस के हवाले से आज हम सीखेंगे और जानेंगे, क्योंकि ज़रूरी है कि जब आप खुदा से एक निस्बत बांधना चाहते हैं, कोई भी हो, चाहे आप हो, हम हो, कोई भी हो, तो वो निस्बत कैसे बांधी जा सकती है? निस्बत बांधी जा सकती है जब हम उसके कलाम से रूशनास अपने आप को कर सकें। और आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया जो आप लोग किताब मुक़द्दस यानी होली बाइबल के ज़रिए लोगों को बता रहे हैं कितनी ख़ास बातें जो गहराई से इल्म लोगों तक पहुंचाया जा रहा है। ये वाकई एक काबिल तारीफ़ बात है, एक बहुत बड़ी मुहिम है। तो सबसे पहले मेरा सवाल जनाब जॉय साहब आपसे, ये जो ख्वाबों का सिलसिला है हज़रत याकूब की ज़िंदगी में ये कहाँ और कैसे जारी होता है?
जी। हम्म। हम जानते हैं कि हज़रत अब्राहम से इसहाक पैदा हुए, इसहाक से हज़रत याकूब पैदा हुए और उनकी शादी रिबका से हुई और काफ़ी वक्त तक उनके कोई औलाद नहीं थी।
जी।
फिर दुआ की गई और उनके जब रहम में बच्चे हुए तो दो बच्चे हुए और लिखा है उसके पेट में दो लड़के आपस में मजम्मत करने लगे। बड़ी स्ट्रगल हो रही है अंदर और रेबेका परेशान हो गई, क्या हो रहा है मेरे साथ, क्यों परेशान?
जी जी। जी जी, दोनों के बीच में एक
उसने खुदा से पूछा। अब यहाँ पे रोया आ रही है, खुदा बात कर रहा है। रेबेका ने खुदा से सवाल किया है और खुदा ने रोया में बात किया है और कहता है दो कौमें तेरे पेट में हैं और दो कबीले तेरे बतन से निकलते ही अलग अलग हो जाएंगे और एक कबीला दूसरे कबीले से जोरावर होगा और बड़ा छोटे की खिदमत करेगा।
जी। बताइए।
मतलब उनसे कबीलों के से और आगे आने वाले वक्त के लिए पहले से खुदा ने पेशनगोई, खुदा का जो निज़ाम है जो हज़रत अब्राहम से शुरू हुआ है, आगे के लिए उन्हें जो हम आज तक के वक्त के लिए उसने बता दिया।
जी। जी जी।
और हम देखते हैं जब ये हुआ तो फिर वो बेटे हुए और पहले का नाम ईसाऊ, दूसरे का नाम याकूब रखा गया। ईसाऊ का मतलब लाल है और याकूब मतलब धोखेबाज, एक तरह से जो चालाकी से अपना मतलब निकाल लेता है, चालबाज एक तरह से।
धोखेबाज। जी जी। चालबाज जिसे कहते हैं हम लोग, चालबाज।
और पहले ईसाऊ पैदा निकला, मतलब दोनों इकट्ठे थे लेकिन पहले जो निकलने वाला हुआ, कुछ ही तो मिनट का शायद फर्क होगा, ईसाऊ पहले हुआ फिर याकूब बाद में पैदा हुआ और दोनों बड़े हुए। ईसाऊ शिकार हुआ करता, याकूब घर में रहता था। और लिखा है कि एक वक्त को ईसाऊ शिकार से लौटा, बड़ी भूख लगी और बड़ी अच्छी बढ़िया मसूर की दाल बनी थी याकूब का, उसने कहा मुझे दे दे।
जी जी जी। जी जी।
और याकूब तो चालाक था ना, उसने कहा अपने पहलौठे का हक मुझे दे दे। और उसने कहा मेरे को मरी जाऊंगा तो क्या फायदा, तो उसने हक दे दिया और खा के चला गया। लिखा है इसी तरह आखिर में आयत में लिखा है,
यानी कटोरी भर भर दाल के लिए उन्होंने अपना यानी अपने
हम्म,
पहलोटा का दे दिया।
सारी चीज जो है अपनी गंवा दी।
लेकिन लेकिन साहब एक बात आप ध्यान रखिए कि इससे पहले जब किस्सा है ना, तो उनकी माँ हजरत याकूब से कहती हैं और वो वो उस माजरे को बयान करती हैं जब वो माँ के पेट में थे तो खुदा ने ये ऑलरेडी कह रखा था कि छोटे वाला बड़े को मालिक होगा।
तब चौथे वो जो मैंने पढ़ा, जो आयत पढ़ी ना, खुदा ने ये होगा
तो उनको ये कहना कि वो धोखेबाज हैं और चालबाज हैं, मेरे ख्याल से ये सही नहीं है, है ना।
नहीं, मैंने कह रहा याकूब लफ्ज का माने है,
लफ्ज के मायने मायने बता रहे हैं, चालबाज, डिसीवर, चालबाज जो मतलब चालाकी से कोई चीज
मीनिंग है, मीनिंग है डिसीवर।
मतलब जो उन्होंने किया है उनके पैदा होने से पहले से मुकर्रर है, सारा जो पेशनगोई हो गई रोया में खुदा ने कह दिया।
हासिल करता है। जी
वो कुछ भी कर रहे हैं, दाल खा रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, लेकिन खुदा ने पहले से, और ये हमारी समझ के लिए है। और लिखा है चौंतीस आयत में, तो याकूब ने एसाव की रोटी और मसूर की दाल दी, वो खाकर पीकर उठा चला गया। यूं एसाव ने अपने पलौटे के हक को नाचीज जाना। मतलब एक तरह से नहीं, दोनों तरह से है। एक तरह जो इसका इतना ज्यादा उसका ख्वाहिशमंद है उसका हक का कि कैसे भी मुझे मिल जाए, और दूसरा तरह उसे नाचीज जाना, खाली दाल के लिए, मसूरी दाल के लिए पलौटे का हक दे रहा है।
जी जी।
तो हाँ, थोड़ी भूख क्या लग गई उसके लिए इतना हुआ।
यानी थोड़ा सा फाका क्या हो गया था कि यानी कि सर के ऊपर एक कयामत आ गई थी उनके।
अब ये जो मैं बता रहा हूँ ये पेशनगोई आने वाले वक्त के लिए, आने वाली कौमों के लिए थी। और जब हम कलाम पाक को पढ़ते हैं, इसको हम देखते हैं दो हिस्सों में है, पुराना अहदनामा और नया अहदनामा।
पुराना अहदनामा जो ताल्लुक रहा जो पहले मिला है और नया अहदनामा जो बाद में मिला है, पुराना की बुनियाद शरीयत है, ऐसा करो ऐसा करो, ऐसा नहीं करो, ऐसा करो, और लोग उसी पे चलते थे जो नबियों का सिलसिला चला।
जी।
और नया अहदनामा इंजील से हजरत मसीह से शुरू होता है जो फजल का है, सिर्फ खुदा का फजल और फजल उसने शरीयत की बुनियाद पर नहीं है।
जी जी जी। जी।
तो दोनों अलग हैं, आज दोनों कौमें अलग है, दोनों ईमान का जो तसव्वुर एकदम अलग है।
जी।
एक जो बिल्कुल शरीयत पे चलता है, जिसमें बहुत से करोड़ों लोग हैं जो उस पे चलते हैं, इससे और कहीं ज्यादा वो हैं जो मसीह के फजल पे हैं। और हो क्या रहा है कि जो बाद में आया, जो फजल का पैगाम आया है, वो पहले पे गालिब आ गया कि ये ईमान आगे बढ़ गया, और जो पहले आया था, जो शरीयत आई थी, वो आने वाले की खादिम बनी है।
जी। जी जी। जी।
मतलब यीशु मसीह ने कहा तुम ये किताबें पढ़ते हो, नबी पढ़ते हो, वही सब मेरे बारे में बताती हैं। और जब भी मसीह ने कहा लिखा है, लिखा है, लिखा है, तो पुराने अहदनामे, पुराने शरीयत में जो कुछ बातें लिखी गई थी उनकी बुनियाद पर मसीह का आना हुआ है।
जी जी। यानी आप ये फरमा रहे हैं इस वक्त, दरअसल जॉय साहब ये बताना चाह रहे हैं कि जो लोग शरीयत के मातहत हैं वो एक किस्म से ग़ुलामी में चल रहे हैं, और जो लोग मसीह के फ़ज़ल में आ गए वो एक आज़ाद ज़िंदगी के मुस्तहक हैं।
जी हाँ, गुलामी है। हम्म। हाँ, और ये जो ईमान है वो पुराने पर गालिब आता है। ये कलाम में खुदा ने पहले पेशनगोई कर दी, जो रोया के अंदर बता दिया, और ये होता आया है और आगे ऐसा दुनिया में होने वाला है।
जी जी जी। बेशक बेशक
जो मसीह की बादशाहत है पूरी दुनिया पे गालिब आएगी।
होता हो, होने वाला है। जी जी। छा जाएगी। जी हाँ जी हाँ जनाब चुगताई साहब,
जी हाँ,
जी।
अब इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं हम लोग और इसके ऊपर कुछ और रोशनी आप डालना चाहेंगे?
खुदा का मकसद है दोनों भाई एक साथ पैदा हुए, कुछ मिनटों का फर्क था।
फ़र्क था।
हज़रत एसो बड़े थे और हज़रत याकूब छोटे थे। तो कायदे में जो पहलोठे की बरकतें हैं वो हज़रत एसो को मिलने मिलनी चाहिए थी, लेकिन जो इनकी वालदा थी वो पूरी बातें सुनती थी और इनको याकूब को, हज़रत याकूब को ज़्यादा प्यार करती थी।
जी जी। जी।
जब एक दफ़ा ऐसा हुआ कि हज़रत इसहाक ने हज़रत एसो को बुलाया और कहा कि भाई मुझे तुम अच्छा सा शिकार करके लाओ, क्योंकि वो शिकारी थे और हर वक्त जंगलों में घूमते रहते थे।
जी।
जैसा कि अभी भाई ने बताया कि वो भूख से प्या भूख और प्यास से तिलमिलाते हुए आए और आकर के पहलोटे का हक डाल के बदले दे दिया।
तिल मिला रहे थे। जी जी। बगैर कुछ सोचे समझे।
जी,
दरअसल वो क्या कहते हैं उसे कि आदमी नाचीज़
लिखा नाचीज जाना, जो बहुत
नाची जाना।
है।
अहम चीज है उसको बहुत नाचीज जाना।
अब दूसरी चीज यहाँ ये आती है कि हजरत याकूब अब वो उनके पहलोठे का भी हक ले रहे हैं।
जी।
वो क्या करते हैं कि जैसा कि उनकी वालदा ने सुना था तो उन्होंने उन्हें बताया और कहा कि मुझे अपने रेवड़ में से, अपने गले में से एक अच्छा सा बकरी का बच्चा ला के दे और मैं उनके लिए खाना बनाऊं और तू खिला।
जी।
तो एक चीज यहाँ देखने को मिलती है, हजरत एसव के जिस्म पर बड़े बड़े बाल थे, जिसके लिए हजरत याकूब को एसव बनने के लिए खाल पहननी पड़ी।
जी। जी।
और वो खाल पहनकर वो खाना जो उनकी वालदा ने बनाया था लेकर के गए और जाकर के उनको धोखा दे करके पहलोठे का हक ले लिया।
हक हासिल कर लिया। जी हाँ,
हाँ, अब जब हजरत एसौ आते हैं तो वो तिल मिला रहे हैं, मेरा हक कहाँ है पहलोठे का, मुझे भी बरकत दो, वो तो सारी बरकतें वो ले गए।
मेरा हक कहाँ चला गया? जी,
तो अब वो तिल मिला रहे हैं, मुझे बरकत दो।
ये भी
खुदावंद ने रखी थी जो हजरत इसहाक के जरिए से उन्हें दी गई, लेकिन ये तिल मिलाते रहे, वो मेन चीज तो हजरत याकूब ले गए।
इसहाक के जरिए आने वाली थी, मुहैया होने वाली थी। जी बेशक
तो इनके लिए कोई खास चीज, जी हाँ,
और ये पहले से पेशनगोई थी जो खुदा ने कह दिया था कि छोटा बड़े पर।
जी, लेकिन रास्ता एक अलग सा रास्ता इख्तियार किया गया और हमने देखा कि हज़रत इब्राहिम ने भी एक गलत रास्ता कहीं इख्तियार कर, करने की कोशिश की थी।
बड़े पर गालिब आएगा। जी,
तो हर एक गलत काम करने का कोई ना कोई नतीजा गलत निकलता ही है। खैर जनाब असगर साहब, अब ये बताइए कि ये जो रोए नज़र आए थे हज़रत याकूब के सिलसिले में, वो आगे चलकर और किस तरह से हज़रत याकूब को अपने मंजिल मकसूद की तरफ ले जाते हैं?
आ, जी, इससे पहले कि हम इसके ऊपर गुफ्तगू करें, आ, जो जो साहब बता रहे थे और मंसूर साहब कि पहले इनके मतलब हजरत याकूब के वालिद है ना, इनको हुक्म देते हैं कि तू अपने ख़ानदान यानी अपने मामा के घर चला जा और इस मुल्क के कनान की किसी लड़कियों से शादी मत करना, तू अपने ही ख़ानदान से शादी करके तू मतलब हाँ नस्ल को आगे बढ़ाना।
जी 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 जी, नस्ल को आगे बढ़ाना,
और जब ये जाते हैं तो सफ़र में उन दिनों में फ्लाइट बस ऐसा ट्रैवलिंग तो था नहीं, पैदल चलना था और रात हो गई, हाँ, और एक जगह वो सो गए।
बड़ी दिक्कतें पेश आती थी। जी
और लिखा है पैदाइश की किताब उसका अट्ठाईस का दस से लेकर सोलह में कि जब वो सोते हैं तो उन्हें एक ख्वाब दिखाई देता है, है ना, ख्वाब या जिसे रोया आप कहें, लेकिन वो सो गए थे तो ये ख्वाब माना जाएगा।
जी, हम्म हम्म,
और तब देखते हैं कि एक सीढ़ी है जो जमीन से लेके आसमान तक लगी हुई है और फरिश्ते उसके ऊपर उतर मतलब उतरते और चढ़ते हैं। और देख के अजीब सा तो लगा ही होगा।
बिल्कुल।
और मैं भी खुदा ये बताना चाह रहा था कि इंसान जो जमीन पर है वो आसमान में खुदा के पास जाएगा कैसे, कुछ तो मायने है उसका, है ना।
जी जी, कोई ना जरिया चाहिए जाने का।
और जी, और तब उसी वक्त खुदा इनसे फरमाना शुरू किया कि ए याकूब, मैं तेरे बाप इब्राहिम का खुदा हूँ, इसहाक का खुदा हूँ, और मैं तुझे बरकत दूंगा, मैं तेरे साथ रहूंगा, और ये जमीन जहां पर तू सोया हुआ है ये मैं तेरे नस्ल को दूंगा, और जमीन के धूल यानी समुद्र के किनकों के मानिंद तेरे औलाद होंगे।
जी बिल्कुल वही बरकतें जो कि
समुद्र के रेत के जर्रों की मानिंद।
जी, और अब वही को कहा था, और पैदाइश जो बारह का तीन में है, तो फिर खुदा यहाँ दोहराता है कि तेरे जरिए तमाम मतलब दुनिया के तमाम घराने हाँ बरकत पाएंगी।
बरकतें वो जो हज़रत इब्राहिम के लिए थी मुहैया, वही चीज़ें। जी जी जी, कुनबे जो हैं बरकत पाएंगे। जी
और तब खुदावंद एक बात कहता है कि मैं तेरे साथ हूं, मैं तुझे कभी नहीं छोड़ूंगा।
जब तक कि अपना मंसूबा पूरा नहीं कर लो, मैं उसे कभी भी, मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं।
जी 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 जी। छोड़ने वाला नहीं।
अब देखिए जो रोया का मकसद है, मैं चाहता हूं कि थोड़ा सा हम लोग तवज्जो करें इसके ऊपर कि खुदाबंद क्यों रोया दिखाता है, रोया के जरिए खुदा बताना क्या चाहता है, और क्या ये कि सिर्फ खास नबियों के लिए है या हर एक इंसान के लिए है। देखिए जब हम पैदाइश की किताब पढ़ते हैं, हजरत आदम जो पहले खिलकत थे, तो तीन के आठ में लिखा है कि खुदा रोज उनके साथ चलता था।
जी।
तो इसका मतलब क्या है, खुदा के दिल में ये हमेशा रहा कि इंसान खुदा के साथ चले। पांच जी पांच का तेईस चौबीस में लिखा है कि हजरत हनूक खुदा के साथ तीन सौ साल चलते रहे।
इसीलिए तो पैदा किया है खुदा ने इंसान को। जी।
छह का नौ में लिखा है कि हजरत नूह खुदा के साथ चलते रहे।
जी।
और जब हम आगे पढ़ते हैं बारह से लेकर पच्चीस में हजरत इब्राहिम, तो वो खुदा के दोस्त कहलाए। अब उनके नस्ल में से हजरत याकूब आते हैं और खुदा कहीं ना कहीं बताता है कि यस, उसका ये एक मंसूबा रहा, उसकी दिली एक ख्वाहिशात रहा कि हर एक इंसान खुदा के साथ चले।
जी।
और इसलिए खुदा कहता है गिनते के किताब बारह का दो से लेकर सात में कि देखो तुम में अगर कोई नबी हो तो मैं उससे रोया और ख्वाबों के जरिए बातें करूंगा।
बात करूंगा।
तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि यस, खुदा अपने प्रिंसिपल, अपने वसूल के मुताबिक रोया में अपने मंसूबे को इनके ऊपर जाहिर करता है और कहता है कि मैं तेरे साथ हूं।
जी। जाहिर करता है,
और इससे सबक क्या मिलता है कि फिलिपियों का किताब जो पढ़ेंगे एक का छह में लिखा है कि वो खुदा जिसने तुम्हारे अंदर अच्छे काम शुरू किया है, जब तक इसे मुकम्मल ना कर ले वो तुम्हें कभी भी छोड़ेगा नहीं।
छोड़ने वाला नहीं है। जी।
तो अब खुदा चाहता है कि हम सब लोग कहीं ना कहीं खुदा की तरफ से रहनुमाई पाएं और उसका जो मंसूबा है वो हमारे जिंदगी में पूरा हो, ताकि हम भी उसके बरकत को हासिल करें।
जी। देखिए, ये तभी मुमकिन हो सकता है जब हम खुदा की जानिब माइल हो, और माइल होने का एक ही तरीक़ा है कि आप किताब मुक़द्दस से एक रिश्ता बांधें, आप मसीह की ज़ात को समझने की कोशिश करें, आप बंध जाएं इस बंधन में जो खुदा ने हमारे लिए खोल के रखा है।
तो अब देखिए हजरत मसीह इसी बात को तो कहते हैं यूहन्ना चौदह के बारे में कि जो काम मैं करता हूं तुम भी करोगे, वरना मुझसे बड़े बड़े।
जी। जी। जी।
तो हजरत मसीह में आज हर बशर के लिए, हर इंसान के लिए ये रास्ता खुला है कि आप अपने गुनाहों से तौबा कीजिए, खुदा की तरफ रजू होइए और फिर खुदा आपसे भी वैसी बातें करेगा जैसे जी।
जी। जी। जी। आगे चलकर हम देखेंगे असगर साहब के ये सीढ़ी जो थी, सीढ़ी जो दिखाई दी थी, उसका मतलब क्या है।
थोड़ा सा ब्रेक कर।
एक छोटा सा ब्रेक लेंगे हम लोग, उसके बाद हम फिर यहाँ पर मिलने वाले हैं, फिर से हम बातचीत करेंगे और आगे देखेंगे कि हज़रत याकूब के ज़रिए खुदा हमसे और आपसे और हमारे जितने भी नाजरीन हैं उनसे क्या गुफ्तगू कर रहा है। बस हम गए और आए।
Education has the power to break the cycle of poverty. Sponsor a child, donate for a cause, invest in their future. Sponsor a child, let their future smile. You can make a difference.
अज़ीज़ नाज़रीन, जैसा कि हमने कहा, हम गए और वापस आए और हमारी बातचीत चल रही है हज़रत याकूब के बारे में कि किस तरह से खुदा पाक ने उनसे बातचीत की है और खुदा पाक ने उनके लिए एक रास्ता खोला है जो हमारे लिए भी वो रास्ता आज खुल चुका है। तो मेरा अगला सवाल जनाब रफ़ीक साहब आपसे है, किस तरह से खुदा पाक हज़रत याकूब को इस्तेमाल करते हैं और किस तरह से खुदा पाक उनके साथ साथ चलते, जैसे कि जनाब असगर साहब ने फरमाया था।
बहुत सी चीज़ें नस्ल दर नस्ल जाती हैं और जैसे खुदावंद ने बरकतों के का अहद किया था हज़रत इब्राहिम से और हज़रत इसहाक से, वैसे ही खुदावंद ने इनसे भी अहद किया था कि जब तक कि मैं अपने कहे हुए को पूरा ना कर लूँ, मैं वापस लेके आऊँगा आपको इस जगह पर।
जी। जी।
और ये वहाँ से रवाना होकर के अपने मामू के घर जाते हैं जो पद्दन अराम में रहते हैं, और वहाँ पर खबर पहुँचाई जाती है कि आपका भांजा आया है, और ये वहाँ पर पहुँचते हैं और वहाँ पर खिदमत करने लगते हैं।
जी। जी। जी।
और खिदमत करने के कुछ सालों के बाद में आ, उनके मामू उनसे कहते हैं कि आपका सेत मेत में यहाँ मजदूरी करना ठीक नहीं है, इसलिए मैं आ, कुछ चाहता हूँ कि इसके बदले में आपको कुछ उजरत दूँ।
जी।
तो उन्होंने कहा ठीक है, मैं आपकी छोटी बेटी के लिए काम करूँगा। और तब इन्होंने उनतीस बाब को और तीस बाब को जब आप पढ़ते हैं तो लिखा है कि ये वहाँ पर मेहनत करते हैं और शादी का दिन आता है।
जी जी। जी।
और वहाँ पर बड़ी अच्छी बात लिखी है, लिखा है बीसवीं इक्कीसवीं आयत में कि और राहेल की मोहब्बत के सबब से उनको वो साल चंद रोज चंद दिनों के बराबर मालूम पड़े।
जी।
सात साल आप भेड़ और बकरियों की खिदमत कर रहे हैं, सात साल आप बदबू में रह रहे हैं और आपको मजा आ रहा है।
जी जी।
पर वहां पर लिखा है मोहब्बत के सबब से, और लिखा है वो वहां पर राहेल की मोहब्बत से फरेफ्ता थे।
सबब से
फरेफ्ता का मतलब होता है इश्क में डूब जाना।
डूब जाना।
और आपको बताएं जो खिदमत है ये इश्क है खुदा से।
जी जी जी।
आप अगर खुदा से मोहब्बत नहीं करते तो खिदमत भी नहीं कर पाएंगे।
बेशक।
खुदा यीशु मसीह ने कहा हजरत पतरस से कि अगर क्या तू मुझसे मोहब्बत करता है? उन्होंने कहा हाँ बिल्कुल करते हैं। तो उन्होंने कहा मेरे मेमनों की रखवाली कर। फिर उन्होंने दोबारा पूछा क्या तू मुझसे मोहब्बत करता है? उन्होंने कहा मेरी भेड़ों की रखवाली कर। और फिर तीसरी बार उन्होंने पूछा तो वो रंजीदा हुए और कहने लगे आप क्या बात कर रहे हैं? आपको बताएं ये जो खिदमत है किसी की भी, आप जब तक उससे मोहब्बत नहीं करते हैं आप कर नहीं सकते।
आप खिदमत नहीं कर सकते। सही बात है, बिल्कुल बजा फरमाया आपने।
और ढेरों लोग जो नुक्स निकालते हैं, ये ठीक नहीं था, वो ठीक नहीं था।
जी।
इनफैक्ट बात यह है कि आप मोहब्बत में नहीं थे इसलिए आप खिदमत नहीं कर पाए।
नहीं कर पाए।
पहली बात। दूसरी बात यहां पर है, इन्होंने जो वहां पर किया था अपने अब्बा हुजूर के साथ में, धोखाधड़ी अपने भाई के साथ में, आपको बताएं कॉन्सिक्वेंसेस, आप अंजाम आपको पकड़ लेगा, आपको किसी भी चीज का अंजाम भुगतना पड़ेगा।
जी जी जी। जी जी जी। जी।
सही बात।
और वहां पर जब शादी का दिन आया, शादी बड़े धूमधाम से हुई और अगले दिन इनको पता चला कि वो राहेल नहीं वो लिया है।
नतीजा तो आ ही जाता है। यानी बड़ी बहन थी।
जी।
जी।
और ऐसे ही बेचारे इसहाक को एक दिन धोखा मिला था कि जब एसाव पहुंचते हैं बरकत के लिए तो वो कहते हैं फिर वो कौन था? आज ये भी ठगे से रह गए कि ये क्या हुआ। आपको बता रहे हैं, आप जो कुछ कर रहे हैं एक दिन आपको इसका मुकाबला करना पड़ेगा, फेस करना पड़ेगा और अंजाम पीछा करेगा। और इसलिए जो काम आज आप कर रहे हैं उसको रोक लीजिए और सही तरीके से खुदा के कलाम में लिखा है छह नौ गलतियों में और नौ छह दूसरे कुरिन्थियों में, इंसान जो बोता है वही काटेगा।
जी।
जो जिस्म के लिए बोता है वो जिस्म के वसीले से हलाकत की, और जो
रफ़ीक साहब, यहाँ पर एक ख़ास बात यह है कि जो इनके मामू थे लबान, मामू ही तो थे इनके, तो ख़ानदानी असर तो कुछ ना कुछ आएगा ही।
जी जी हाँ।
दोनों मामू भांजे एक ही तरह के थे कि किसी का कुछ हद तक।
और यहाँ पर एक बड़ी खास बात है, जब मामू ने देखा कि जो काम ये कर रहे हैं भाई साहब इनको बरकत मिलती है, तो मामू ने कहा चितकबरी तुम्हारी, काली वाली हमारी। और इन्होंने खुदा से ख्वाब में एक बात पाई और इन्होंने एक छड़ी बनाई, और जब क्रॉस करते थे इनके जानवर तो पता चला कि अगली पीढ़ी चितकबरी हो गई जो इनके पाले में आ गई और मामू फिर खाली रह गए। और ऐसे करके खुदा इनकी निगहबानी ख्वाब और रोए से करता रहा।
जी।
ये गए तो थे खाली हाथ, पर खुदावंद ने ख्वाब दिया था कि मैं भला फुला के तुमको भर करके लाऊंगा, और खुदा इनको खाली हाथ तो लेकर गया था, पर कई गोल वापस लेकर के ये वापस आते हैं मामू के घर से।
जी हाँ, लेकिन अगर वो झूठ नहीं बोलते तो शायद बड़ी आसानी से सब कुछ मिल जाता।
जी
यहाँ मुसीबतें उठाना पड़ी क्योंकि उन्होंने धोखा दिया था पहले। खैर, अब मेरा अगला सवाल है जनाब जॉय साहब आपसे।
जी हाँ,
जी हाँ, तो आप इस सिलसिले में क्या जोड़ना चाहेंगे किताब मुक़द्दस के हवाले से?
जो ये हुआ उनके साथ, किस तरह से उन्होंने उनको भेड़ बकरियां मिल गईं, तो हज़रत याकूब बताते हैं कि जब उनका वो वक्त आता जब वो मीटिंग सीज़न होता था, किस तरह से उसका था, और जब भेड़ बकरियां गाभिन हुई तो मैंने ख्वाब में देखा कि जो बकरे बकरियों पर चढ़ रहे हैं सो धारीदार चितले और चितकबरे हैं।
जी
और खुदा के फरिश्ते ने ख्वाब में मुझसे कहा, आए याकूब। मैंने कहा मैं हाजिर हूँ। तब उसने कहा, अब तू अपनी आंख उठाकर देख कि सब बकरे जो बकरियों पर चढ़ रहे हैं धारीदार चितले और चितकबरे हैं, क्योंकि जो कुछ लाबान तुझसे करता है मैंने देखा है। और खुदा ने एक तरीका बताया, एक रोया में ख्वाब में खुदा ने बताया तू ऐसा कर, और ऐसा करने के बाद जब उसने किया तो उसके पास जो चितले थे धारीदार थे वो सब इधर बहुत बढ़ गए।
जी जी जी।
हालांकि लाबान ने सारे निकाले, जितने चितले और जो थे वो निकाले थे, अब इसके बाद कहां से होंगे, लेकिन इसके बाद तो प्लेन वाले थे, कोई चितले चितकबरे नहीं थे।
जी
खुदा ने ऐसा ख्वाब में बताया ऐसा कर, और उसने ऐसा किया, और अब जितने इसके पास थे भेड़ बकरियां सब चितले और चितकबरे हो गए, सबसे बढ़िया वाले, और तो उसकी दौलत बहुत बढ़ गई।
जी
तो खुदा ने ऐसा काम किया, खुदा ने उसको गाइड किया एक रोया के जरिए, ख्वाब के जरिए, कि उसकी बहुत दौलत बढ़ गई।
जी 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 जी।
खुदा ने कहा मुझे बरकत दूंगा, तो वो इस तरह से खुदा उसको बरकत दे रहा है, ख्वाब ख्वाब में गाइडेंस दे रहा है, और गाइडेंस को उसको उसने किया और हो गया।
किसी ना किसी तरीके से खुदा जो है अपने अपने वायदे को पूरा करता है। जी जी। चुगताई साहब, बड़े ही ज़बरदस्त एक मोड़ लेता है हज़रत याकूब का जो ये सफ़र है, सफ़रनामा जो है, आगे क्या मोड़ लेता है ये?
जी।
ये सब तो हो रहा है उनके साथ, बरकतें आ रही हैं, इम्तिहान हो रहे हैं, सब कुछ हो रहा है, अगला क्या मोड़ है?
ये जी ये जी हाँ, ये जब अपना मालो असबाब और अपनी बीवी और बच्चों को लेकर वहां से चल दिए तो लाबान ने इनका पीछा किया।
जी जी। किस लिए?
वही मैं बता रहा हूं। तो इनकी बीवी जो थी राखेल, उन्होंने क्या किया कि अपने बाप के बुतों को उठा लाई,
अच्छा अच्छा अच्छा, वो यानी बुत परस्त थे वो।
बुत परस्त थे, और जब वो उठा लाई तो उसने चोरी का इल्जाम इन पर लगाया, क्योंकि उन्होंने अपनी बेटी पर नहीं वो लगाया इल्जाम, इन पर लगा रहे हैं कि ये तो सब कुछ मेरा है, ये जानवर भी मेरे हैं, बेटियां भी मेरी, सब कुछ तू मेरा लेके भाग आया, लेकिन मुझे ये बता उसके साथ साथ ये मेरे देवता कहाँ हैं।
जी जी
तो इन्होंने कहा भाई मैं तो नहीं ऐसा करा। तलाशी ले हुई, तलाशी में कुछ नहीं मिला। वो जो इनकी बीवी थी राखेल, वो अपने नीचे दबाकर ऊँट पे बैठ गई कि भाई मैं तो मंथली उसमें हूं तो मैं तो नहीं खड़ी हो सकती, लेकिन उनका वो इत्मीनान करके छोड़ दिया गया।
जी जी
फिर बाद में ये अहद करते हैं लाबान, और इनमें अहद होता है। तो ये सारी चीज हम देखते हैं, जैसे कि हमने वहां भी देखी हजरत इब्राहिम के बारे में, जहां लड़ते थे वहां सुलह होती थी, यहां अब ये दोनों एक दूसरे के दुश्मन हो गए थे मालो असबाब के पीछे, तो यहां इनमें सुलह होती है।
जी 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 जी
खुदावंद आज हमारी जिंदगी में भी ये चाहता है।
बेशक।
मसीह यीशु ने सबसे पहले ये कहा कि तूने अगर अपने भाई को कोई गलत बात कही तो पहले जाके माफी मांग, मीन सुलह।
जी जी।
तो अगर हम मसीहत में हैं, हमें किसी पे गुस्सा या नाराजगी होने की जरूरत नहीं, बल्कि उनके साथ सुलह प्यार से रहने की जरूरत है।
जी हाँ, जिस खुदा की इबादत हम करते हैं वो सुलह का खुदा है।
यहाँ पे एक चीज,
ये नहीं कि लोगों के बीच में वो दुश्मनियां कराना चाहता है या किसी एक के हाथ से दूसरे को मरवाना चाहता है, ऐसा कुछ नहीं है।
जी हाँ, जी
जब लाबान हजरत याकूब का पीछा कर रहे थे तो लिखा है, और रात को खुदा लाबान अरामी के पास ख्वाब में आया।
जी।
यहाँ पे ख्वाब आ रहा है जो कि वैसे बुत परस्त है, लेकिन ख्वाब में खुदा उसके बाद आता है और उससे कहा, खबरदार तू याकूब को बुरा या भला कुछ ना कहना।
जी
ओहो हो, बताइए।
अब वो कह रहा भाई खुदा ने मुझे कह दिया, अब मैं तेरे साथ कुछ नहीं कर सकता। अब जो दोस्ती के साथ बात है गुस्से में बिल्कुल पीछा कर रहा है, लेकिन खुदा ने ख्वाब में आकर उसे रोक दिया।
जी
जी जी जी।
चाहता तो सब कुछ उसको छीन लेता, लेकिन खुदा ने ख्वाब में आकर के, तो खुदा
छीन सकता था। जी हाँ, खुदा ने। जी जी,
रोक दिया।
याकूब के साथ है उसको, हालांकि याकूब कमजोर है, धोखेबाज सब कुछ है, लेकिन खुदा का अहद जो है, खुदा का मंसूबा जो है, उसको पूरा होना जरूरी है, क्योंकि अब्राहम से कह रखा मैं करूंगा।
रहनुमाई की खुदा ने। जरूर।
जी जी।
जी असगर साहब, आगे सफ़रनामे में हज़रत याकूब जो हैं किस तरह से अपनी मुहिम में कामयाब होते हैं?
अब देखिए, जैसे अभी जो है साहब बता रहे थे कि खुदा उनको दिखाई दिया लाबान को, लेकिन खुदा ने हजरत याकूब से पहले ही बता रखा था, जो पैदाइश 28 का 15 में है कि देख मैं तेरे साथ हूँ, मैं तुझे वापस लेकर के आऊंगा और मैं तेरी हिफाजत करूंगा।
जी जी।
तो खुदा अपने वायदे के मुताबिक ना ख्वाब और रोया के जरिए इनकी रहनुमाई कर रहा, बल्कि जो इनके दुश्मन हैं या जो इनका नुकसान करना चाहते हैं उनको भी ख्वाबों के जरिए बता रहा है कि ये मेरा खादिम है, तो इसके ऊपर कुछ भी, आ, नुकसान मत कर।
जी। जी जी।
लेकिन एक माजरे की बात जब हम नए अहदनामे में पढ़ते हैं तो हजरत मसीह के ताल्लुक से लिखा है, जब पढ़ेंगे यूहन्ना एक का सैंतालीस से इक्यावन में, तो हजरत मसीह के एक शागिर्द हैं, वो आके कहते हैं, आ, फिलिप और नथानियल के बीच में ये बातचीत हो रही है कि जिसके बारे में हजरत मूसा ने अपने तौरेत में जिक्र किया है वो हमें मिल गया है।
जी।
और जब वो आते हैं हजरत मसीह के पास तो हजरत मसीह को देख करके कहते हैं कि आप तो सचमुच में खुदा के बेटा हैं। और तब हजरत मसीह एक बात कहते हैं कि तू इससे पहले कि मेरे पास आए, तू अंजीर के दरख्त के नीचे बैठा था और मैंने तुझे देखा।
जी। हम्म हम्म।
तो ये अंजीर के दरख्त के नीचे क्या कर रहे थे? तो आज भी यहूदी लोग उस हजरत याकूब के रोया को याद करते हैं और उस खुदा के ऊपर वो ख्याल करते हैं, उसके ऊपर मतलब जब वो इबादत करते हैं तो उसके ऊपर वो मनन करते हैं, तसव्वुर करते हैं।
जी। उसका तसव्वुर करते हैं,
और हजरत मसीह कहते हैं इनडायरेक्टली कि देख वो मैं खुदा हूं जो तेरे, अ, फोर फादर, हाँ बाप को दिखाई दिया।
तस, जो तू जिसका तू तसव्वुर करता है। जी।
और तब हजरत मसीह एक बात और कहते हैं, 14 में जब आप पढ़ेंगे, 14 का 14 से लेके 23 में, तो कहते हैं कि देखो जो कुछ तुम मेरे नाम से मांगो मैं तुम्हें दूंगा।
हम्म हम्म।
और तब एक शागिर्द कहता है आगे की, खुदाबंद क्या बात है कि तू हम पर ही जाहिर करना चाहता है। तो 14 के 23 में कहते हैं कि देख जिसके पास मेरा ये हुक्म है, अगर वो मुझसे मोहब्बत करता है तो मेरे हुक्मों को माने, और अगर वो मेरे हुक्म को माने तो मैं उस पर जाहिर करूंगा।
जी।
और साहब मैं आज तक 23 बार ख्वाब देख चुका हूं मेरे लाइफ और मेरे मिनिस्ट्री में, 23 बार, और 17 बार पूरे हो चुके हैं।
जी।
और उसमें से कुछ कुछ ऐसे रहे, 17 बातें पूरी हो चुकी हैं जो रोया के जरिए बताया।
सत्रह बातें पूरी हो चुकी हैं, पूरी हो चुकी जो खुदा ने आपसे बात की है, बताया है। जी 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 जी।
और मेरे लाइफ में जो कुछ होता है, खासतौर से जो बड़ी बड़ी घटनाएं हैं, खुदा उसको पहले से ही बताता है।
जी जी।
तो मेरे लिए ये रोया जो है, हम जो आपको पहले बता रहे थे, बहुत मायने रखता है।
बहुत मायने रखता है। जी।
और इसलिए हमने एक पर्सनल स्टडी किया कि खुदा ये आज से नहीं, हजरत इब्राहिम के जमाने से कहा है, ये उसके एक वसूल रहा है कि जो कोई आज खुदा से रिश्ता रखना चाहता है या उससे रहनुमाई हासिल करना चाहता है, तो मैं सामीन आपसे कह सकता हूं, आप अपने गुनाहों से तौबा कीजिए, मसीह के पास आ जाइए, और ये उनका वादा है कि वो रोया के जरिए आप पर जाहिर होंगे और आपको भी रहनुमाई करेंगे।
जी। जी। आमीन। रफ़ीक साहब, इस सफ़रनामे को हम अपने आयाम पर ले आते हैं और हम चाहते हैं कि हज़रत याकूब के साथ खुदा ने उस रोए के ज़रिए और क्या ज़ाहिर किया।
जी जी। जब हम 28 बाब को पढ़ते हैं पैदाइश का, तो वहाँ पर खुदा ने एक अहद किया था कि मैं तेरे बाप के घर में तुझको वापस ले आऊँगा और मैं तुझे बरकत दूंगा।
जी। जी।
अब जब आप तैंतीसवें बाब को पढ़ते हैं तो खुदावंद उनको वापस ला रहा है अपने ख्वाब को पूरा करके।
जी जी।
खुदावंद ने जो वहाँ पे ख्वाब दिया था कि फरिश्ते चढ़ रहे हैं और उतर रहे हैं, और वहाँ पर उन्होंने हज़रत याकूब ने भी एक अहद किया था कि अगर तू मुझे अपने बाप के घर में ले आए तो तू मेरा खुदा ठहरेगा और मैं जितना मुझको हासिल होगा उसका दसवां हिस्सा तुझको दूंगा। याद रखें, जब अबीमेलेक बीवी सारा को लेकर के आए तो अबीमेलेक को आसमान के खुदा ने कहा था वो मेरे खादिम की बीवी है, छूना नहीं।
बीवी है, छूना भी नहीं।
और यहाँ पर लिखा हुआ, बल्कि उनकी खातिर उसने बादशाहों को धमकाया और कहा मेरे ममसूहों को हाथ ना लगाओ और मेरे नबियों को नुकसान ना पहुंचाओ।
जी। जी।
और ये खुदावंद हमेशा ख्वाबगाह में उनसे जाहिर होकर के ये वाला काम किया करता था।
जी जी। अजीज़ नाजरीन, जिस तरह से हमने देखा कि किस तरह खुदा हज़रत याकूब के साथ था और खुदा उन्हें उनकी मंजिल तक ले आया। अब वक्त है आपसे इजाज़त लेने का और आप सबका एक बार फिर से मैं शुक्रगुजार हूँ जो आप लोग यहाँ पर तशरीफ़ लाए और ये बातें बताई। लेकिन ये बातें यहीं ख़त्म नहीं हुई क्योंकि किताब मुक़द्दस में और भी बहुत कुछ हमें सीखने को बचा है। तो अगले एपिसोड में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। खुदा हाफिज़।
अगर आप इस बारे में और जानकारी चाहते हैं तो हमें इस पते पर खत लिखें। पोस्ट बॉक्स नंबर आठ शून्य दो आठ, नई दिल्ली एक एक शून्य शून्य तीन तीन। फिर आपसे दोबारा रूबरू होंगे इसी वक्त।
जो हकीकत को जानते हैं वो खुदा को पहचानते हैं।
तब तक के लिए शुक्रिया। खुदा हाफिज।
हकीकत खुदा है, हकीकत मसीह है, हकीकत पर चलना सही जिंदगी है। हकीकत खुदा है, हकीकत मसीह है, हकीकत पर चलना सही जिंदगी है। हकीकत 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 हकीकत।